नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं प्रैक्टिन और Dexona tablet के बारे में। बहुत ही मशहूर दवाई है, बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये किस काम में आती है और किस लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि आधे से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता होगा और इसको इस्तेमाल भी कर रहे होंगे। तो मैं इस वीडियो में आपको इसकी पूरी जानकारी दूंगा कि अगर आप इसे लेना चाहते हो तो कब तक लें और कैसे इसको छोड़ें और इसके क्या नुकसान होते हैं, क्या इसके फ़ायदे होते हैं, इन सभी बातों की इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna doctor raj को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों ये है प्रैक्टिन और डेक्सोना। तो मेरे पास जो ब्रांड है वो और हैं, ठीक है, जो कि डेक्सासोन के नाम से है और साइप्रोहेप्टाडिन, तो है ये वही चीज़ है, ठीक है। <clears throat> तो इसका कुछ एमआरपी जो देख लेते हैं, इसका बीस रुपये एमआरपी है और दस गोलियों का। और साइप्रोहेप्टाडिन हाइड्रोक्लोराइड चार एम जी के नाम से है ये, और दानिश कंपनी की है मेरे पास। और प्रैक्टिन जो आती है वो दूसरी कंपनी की आती है, मैरिंड कंपनी की, तो उस इसकी जगह पे आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और डेक्सासोन है, ये कैडला कंपनी की है और इसका एमआरपी है दो रुपये तेरह पैसे दस गोलियों का। तो दोस्तों इन दोनों का इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है, वैसे अकेला भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि दोनों ही साथ में लेनी है। तो दोस्तों सबसे पहले बता देता हूँ कि इसका इस्तेमाल भूख लगने के लिए किया जाता है। जैसे किसी को भूख नहीं लग रही है तो उसकी भूख को खोलने के लिए, बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। तो आप जैसे अगर आपको भूख नहीं लग रही है तो पाँच दिन आप इसका नॉर्मल ले सकते हैं इसको, वैसे कोई दिक्कत नहीं होगी, पाँच दिन या हद से हद दस दिन बस। इससे ज़्यादा अगर आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करते हो तो आपको इसका नुकसान ज़रूर होगा। आप इससे मोटे हो जाओगे, ठीक है, मोटे शरीर भारी हो जाएगा और जो फेस है आपका, चेहरा है वो भी बड़ा हो जाएगा, चेहरे पे सूजन जैसी महसूस होगी और आपका वज़न जो है बढ़ जाएगा। और आपका जो खाना है, पहले आप समझ लीजिए दो रोटियां खा रहे थे, दो सुबह और दो शाम को, तो उसकी जगह पे आपकी छः हो जाएंगी सुबह और छः हो जाएंगी शाम को। इससे पेट जो है धीरे धीरे बाहर निकलने लगता है, ये प्रॉब्लम भी बहुत देखी गई है। तो दोस्तों इसको जो लेना है तो उसका मैं तरीका बता देता हूँ। तो इसी के लिए ज़्यादातर ये इस्तेमाल की जाती है, भूख बढ़ाने के लिए, मोटा होने के लिए, चेहरा भरने के लिए। जिन लोगों के चेहरे पुचके होते हैं, गाल अंदर घुसे होते हैं, वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और सस्ती भी है, कोई भी इसको ले सकता है, ठीक है। और इससे जल्दी से जल्दी वज़न बढ़ जाता है, मोटे हो जाते हैं आदमी। लेकिन वो ये नहीं जानते हैं कि इसके बहुत सारे नुकसान भी होते हैं, तो वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आगे। तो सबसे पहले अगर किसी को भूख नहीं लग रही है तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन तक या पाँच दिन तक, ठीक है। भूख भूख आपकी चालू हो जाए जैसे, तो आप इसे बंद कर दीजिए, लेकिन एकदम से बंद मत कीजिएगा, वो भी धीरे धीरे कर देना, ठीक है। जैसे सुबह शाम खाते थे एक टाइम कर देना, फिर धीरे एक दिन छोड़ के फिर ले लेना, ठीक है। तो ऐसा आप इसको छोड़ सकते हो, मतलब कि जब पाँच दिन की, पाँच दस दिन का वो बता रहा हूँ मैं अभी। और जो लोग इसको रेगुलर ले रहे हैं, मान लीजिए आपको एक साल हो गया, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, कई लोग तो पाँच पाँच साल से ले रहे हैं, कभी ले लेते हैं बीच में छोड़ देते हैं, जैसे ही पतले हो जाते हैं, क्योंकि इसको छोड़ने के बाद इंसान जो है मतलब मोटे तो हो जाओगे तुरंत ही, मत तुरंत नहीं मतलब दस दिन के अंदर आपको इसका रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। तो इसको लेने से रिज़ल्ट तुरंत ही मिलेगा आपको, लेकिन जो इसका छोड़ने का जो तरीका है वो भी बहुत ज़रूरी है जानना। जैसे कि आप बहुत दिनों से ले रहे हो तो इसे आप एकदम से जैसे ही छोड़ोगे तुरंत, जैसे आपने बंद कर दी, सुबह से बंद कर दी, रात को खा रहे थे, सुबह से मतलब वीडियो देखा आपने कहा बंद कर दिया, ठीक है, नुकसान सुन के, तो इसको ऐसे नहीं बंद करना है। आपने क्या करना है कि इसे जैसे आप लेते थे सुबह शाम, तो इसे फिर एक टाइम कर दीजिए। फिर दिन में, दिन जैसे मान लीजिए अपन ने दस दिन खाया, ठीक है, ऐसे एक टाइम, फिर आप दस दिन खाइए एक दिन छोड़ के, ठीक है, एक ही टाइम खाना है। फिर दो दिन पहले दो टाइम खाते थे, फिर एक टाइम कर देना है। फिर दस दिन आपने खाना है एक दिन छोड़ के, फिर उसके बाद दो दिन छोड़ के, फिर हफ्ते में एक बार, फिर कभी-कभी खा लिया। ऐसे आपने इसको धीरे-धीरे छोड़ना है, एकदम से कभी भी नहीं बंद करना, क्योंकि जो आपकी सेहत बनी हुई है वो बिल्कुल फिर से वैसी हो जाएगी और भी उससे बुरी लगने लगेगी, ठीक है। तो आप इसे ऐसे बंद कर सकते हो। ये तरीका कई लोगों के ऊपर आजमाया हुआ है। तो जो मतलब जैसे इंसान मान लीजिए आपने दो महीने खा लिया, एक महीना खा लिया, आपकी सेहत बन गई, आपका चेहरा भी अच्छा हो गया, ठीक है, तो आप इसे एकदम से बंद नहीं करना, फिर एक महीने चालू रखना। मतलब आपने दो महीने खा लिया या तीन महीने खा लिया, तो एक दो महीने और आप इसको चालू रखना, जैसा कि मैंने बताया आपको। पहले दो टाइम खाते थे, फिर एक टाइम कर देना, फिर एक दिन छोड़ के, फिर दो दिन छोड़ के, फिर हफ्ते में एक बार, फिर कभी-कभी खा लिया। ऐसे आप बिल्कुल इसे बिल्कुल ही बंद कर देना, तो आपकी जो है जो सेहत है वहीं पे रुक जाएगी जितनी बन गई है, आपको नुकसान भी नहीं होगा इसका। तो ये तो है कि इसके छोड़ने की बात, और इसके बेनिफिट की मैंने बता दिया कि भूख लगने का इसका मेन काम है भूख लगाना, ठीक है। और जो इसका नुकसान है वो भी मैं बता देता हूँ कि इसको जो नुकसान है दोस्तों, ये वही नुकसान है, इसे फ़ायदा कह लिए कह लीजिए या नुकसान कह लीजिए। इसको लेने से शरीर में पानी भर जाता है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, अब लगातार इसको इस्तेमाल करते हो तो आपके जो बॉडी पार्ट्स हैं वो अंदर के धीरे धीरे कमज़ोर होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि मोटापा अंदर पानी भरेगा, मोटापा होगा तो आपको जो है अंदर के जो पार्ट्स हैं, जो बॉडी पार्ट्स हैं वो कमज़ोर होने शुरू हो जाएंगे और हड्डियां भी इतनी कमज़ोर हो जाएंगी कि आप थोड़ी सी ठोकर में ही आपकी हड्डियां टूटने लगेंगी। ऐसे ही मतलब इसकी स्थिति हो जाती है, पानी भर जाता है। और जब इसे बंद कर देते हो आप एकदम से तो आपकी जो स्किन है वो सिकुड़ जाती है, जैसे बुढ़ापे में सिकुड़ जाती है वैसे ही सिकुड़ जाएगी। तो आप इसे ऐसे एकदम नहीं बंद करना। और यही इसके फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं। तो इसे जितना ज़्यादा हो सके इस दवाई से दूर रहना, ज़्यादा दिन तक नहीं इस्तेमाल करना, यही मेरी सलाह है आप लोगों से। और अगर करना भी है तो 10-12 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो और इसे बंद कर देना बिल्कुल भी, फिर बाद में नहीं खाना। और इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना, अपनी मर्ज़ी से बिल्कुल भी इसका इस्तेमाल नहीं करना है। जब आपको डॉक्टर बताएंगे कि इस दवाई की ज़रूरत है तभी आपने लेना है, ये नहीं किसी ने किसी का देख के आप लेने लगो, क्योंकि ये नुकसानदायक दवाई है। और इस और भी दवाइयाँ आती हैं भूख की, जैसे कि ताकत वाली दवाइयाँ, वो भी लीजिए, ठीक है। अकेला इसको लेने से नुकसान होगा आपको। और अगर आपने लेना ही है, अगर भूख नहीं लग रही है तो आप इस टैबलेट का अकेले का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सेफ़ होती है। 5-10 दिन आप इसको नॉर्मल ले सकते हैं, इससे आपकी भूख बढ़ जाएगी, ठीक है। इसको साथ में नहीं लेना, क्योंकि जो मेन काम है ये स्टीरॉयड का यही काम करती है, ये स्टीरॉयड ये एंटी एलर्जिक रूप में भी करती है इस्तेमाल। तो इन दोनों को लेने से पहले दिन आपको थोड़ी बहुत नींद भी आ सकती है, तो सुस्ती भी लगेगी, तो धीरे धीरे सही हो जाता है फिर। तो आपको अगर भूख नहीं लग रही है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो 10-12 दिन, और फिर आप इसे बंद भी कर सकते हो, इससे नुकसान नहीं होगा आपको। इन दोनों को साथ में लेने से नुकसान होता है, क्योंकि ये, ये स्टीरॉयड है, यही नुकसान करता है ज़्यादातर। <clears throat> तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।